किर्सानी सब तो वद रिस्क वाला प्रोफेशन है कि मेरा दस लख रुपईया, वी लख रुपईया, सिद्धा इबार खितां जबे है बिलकुल जदता को दाने मेरे कारा के विक नहीं जान दे, ताता को मेरा रिस्क के रिस्क है प्रोजेक्टता ना रखता उत्षा, क्या बात है तसी बहलो एक वरी उत्षा, फिर बहलो, उत्षा, उत्षा बहलो के की आ गया, हसा आया जी, उत्षा आ गया, उत्षा आया और एक चेरे दे उत्ते एक मुस्कान आई, स्माइल आई के मुश्किलां सानू मजबूत बनाऊं दिया, ओके में डाक्टर मनमोहन सेंग स्कॉलर्शिप ते पड़े जे, होना दे को ले ना पैसा नहीं सी क्यों पढ़ाई कर सकते आज जेड़े भी बच्चे सोच देने ना भी साड़े माता पिता कोल पैसे नहीं आगे, असी गरीब हाँ, असी अग्गे नहीं बाद सकते मैं कहना नहीं रादर तुसी को भी मेरे ते मुश्किल आई है, जे ओ अग्गे निकलेने ते मैं भी निकल सकता नानिक बोलन चक्खना, नानिक जी कहरे ने के ऐफो जया बोलना चक्ख मारन दे बराबर है, की बोलना, दुख चड मंगिया सुख, असी सारे जाके ही करने, अभी दुख ना आवे, सुख आवे, दुख चड मंगिया सुख, ते गुरु साब अगे कहने ने, सुख दुख दोए दर कपडे, पहरे जाए मनुख। सुखते दुख कपडे ने, मैं रोज यही शटता नहीं पांदा। तुसी यही कपडे था नहीं पांदा। जिन्नेयां मुश्किलां दसमें पाथशा गुर्गोबिन सिंग जी ते आईयां की सड़े ते आन गीयां। पंजाबी निशेडी हो गया है, नौजमान निशेडी है। असी भी सारा देने ही खबरां कर दे हैं। अपना एक सभा है, अपना टेलेंट है। उस टेलेंट उसी मॉटिवेट करिए, उन्हों उत्षात करिए। ते ओ, बच्चे यकीनन बहुत कुछ वदिया कर सकते। जे मैं मैं मैंथ चो फेल हो गया सी, मेरी टीचर केंदी सी, तू गोलगप पे अंदी रेडी लाएंगा। पर मैं वदिया जगा ते हुन जिन्दीज सैटल बैठा। के मैंथ जरूरी नहीं सीगा। जे मैंनू सान लगया चड़दी कला दे ख्याल आंदेने। सोय अचिंता हुन्दा। जाग अचिंता। उठ दियां ये बड़ा चान अल उठ दियां। फिर समयलो मैं सक्सेसफुल। ये पेरेंट्स नूँ खदिशा भी पता नहीं पंजाबी बुलनगे ते पिछे रह जानगे। ससी काल डेली पोस्ट पंजाबी देख रहे हूं तुसी मेहां सिमरिन जोद सिंग। अक्सर असी बहुत वड़ियां गलां दे वेच उल्ज के रह जानेयां। अक्सर जो घ्यान दी गल हंदी है ता असी टीसी ते पहुंचन दी गल कर दे हैं पर जितों शुरुआत हंदी हैं तो गलां नूँ होली होली पुल दे जानेयां। मिसाल दे तो औरते जो मैं थो नो पुचा के तुसी तीजी, चौती, पंजवी जमात दीयां कताबां जो चीजां पढ़ीयां सी ओ याद है सारीयां नेडियों होके जिन्दगी नो जानन वाले इंसान नाल करांगे मेरी मुराद है डॉक्टर सरब जीत सिंग जी पंजाब केती बड़ी उनिवरस्टी तो स्वागत है आपदा तर्ट साब जी में मैं गल कीती है मेरा पहला स्वाल बड़ा सिंपल है के जिंदगी जीन दा नुक्ता की है जी फंडा की है जिंदगी जीन दा नुक्ता या फंडा या निशानना, मैं काँगा वी अनन्द विच रेना, चटदी कला विच रेना, विगास विच रेना, ए सड़े जीवन दा मुख मुद्दा है, सब तो मुश्किल गल की होई है के पिछले समय दे विच साइंस दा इनना विकास होया है, सड़े सरीर नुब सब कुछ है, हैपिनेस नहीं है, मैं एक गल बहुत ज़्यादा कैनी शुरू कीती है, हैपिनेस बारे, और ये बड़ी तथ ने दे पिछे, साइंटिफिक तथ ने, के वर्ल्ड हैपिनेस रिपोर्ट आनी शुरू होई है, साठी देश इच हली भी GDP ते जोर पाया जन्द है ग्रॉस डॉमेस्टिक प्रडूज किनी है अपार रोज मीडिया सुन दे आँखिनी GDP होगी, इननी होगी, इननी होगी इननी होगी, developed world देविच जी डी एच ते जूरूदता जा रहे है, ग्रॉस डॉमेस्टिक हैपिनेस, होथे दियां सरकारां देख रहियांने, वी केडि देखी ओदो एक सो चुरंजा देशा दा सर्वे होया सी ते अप आँ एक सो बाईवे नमबर दा मतलब है एक सो एकी देश है उन्हा दे लोग तो अडे तो वद खुश रहने ने बड़ी दुखताई गाला है एक सो चुरंजा विच्चों एक सो एकी देश तो अड़तो अगे ने हैपिनेस दे मामले विच दोजार अठारा मैं सोचिया भी बड़ा सरकार कलेम कर दी है भी बड़ा आसी विकास कीता है शेयर थोड़ी बहुत इंप्रूब्मेंट असा डी होई हो वे पर नहीं असी ग्यारा स्टेप पिछे चले गए अच्छा एक सो तेती में नमबरते आ गए अच्छा दोहजार उन्नी चड़या हर साल वी मार्च नो वर्ल्ड हैपीनेस डे होंदा है ते ओदों वर्ल्ड हैपीनेस रिपोर्ट आंदी है सिमर्न जोग जी दुख दीगाला ए-84 में नमबरते आगे 104 तो 140 में नमबरते आगे विचों 140 में अन्हीं地方 सर्वे होता है जी याँनी साधीों पिछे सिर्फ 16 देश रहेगे जेड़े खुश नहिए खुश्यां गईां कि थे डॉट साभ साईब बहुत मैं इस पॉइंट ते आना जी लोका ने कहना शुरू कर देता है कि इंडिया इस वन आफ दा मोस्ट डिप्रेस्ट कंट्री इन दा वर्ल्ड जदो मैं पंजाब दे विच वकफ़ थामाते से बरी गल करदा ना तो लोग कहने नहीं नहीं ऐसारे इंडिया दा है गया जिए कला पंजाब दा लोगे ते बैटर होएगा मैं कज़े कदे उननल सहमत भी हो जाना पर फिर मैं कहना भी नहीं हैस्वले पंजाब इच हर रोज खुदकुशियां हो रही हैं अगे खुदकुशियां हो रहां लोकां दी हैं सुन दे सी हून किसाना दी सुननी शुरू हो गए किसानी सब तो वद रिस्क वाला प्रोफेशन है कि मेरा दस लख रुपईया वी लख रुपईया सिदाई बार खितां जपे है जद तको दाने मेरे कारा के विक नहीं जान दे तको मेरा रिस्क है चाहे हो मौसम दा रिस्क है चाहे हो अग दा रिस्क है चाहे कोई हो रिस्क है लेकिन फार्मर कदे खुद कुशी नहीं सी करता हुंता एक डिप्रेशन है जिनने सानू खुद कुशी आवाल ले गया है उन्हें डिप्रेशन आया क्यों कि अचानक आगया कि एक दम बहुते लोग कहने ने जी करजे करके आया ये ठीक भी है ते गल्त भी है अच्छा गल्त के में है बहुत वदिया गल्त करजा खिती बड़ी दा करजा नहीं है खिती बड़ी दे करजे करके किसान डिप्रेशन ची नहीं गया ये रिपोर्ट्स ने ए विदानसबा असेंबली दी रिपोर्ट है के साड़े किसाना ने बहुत जादा खर्चा करना शुरू करता वे आहां थे शादियां थे पोगां थे वड़े ट्रेक्टरां थे वड़ियां कारां थे एक कारण है असी ये कहने है के खेती बाड़ी नू प्रॉफिटेबल तंदा बनाना चाहिदा है उदे लई सरकारा नू सानू करजे माफ भी करने चाहिदे ने ते सानू MSP भी देनी चाहिदी है ते होर जो भी खेती दे विच क्योंकि इंपुट्स कॉस्त बदी जा रही है तो सी उनना ज़ादा उदी मार्केट दी वेल्यू के सान नू नहीं दे रहे यह एक बहुत बड़ा कारण है पर यह मन लेना भी कल्ला एही कारण है डिप्रेशन दा ते ओ गल्थ होएगा साड़े लाइफ स्टाइल दे विच चेंज आ गई है साड़ा पाहीचारा तुट गया है पाहीचारा की तुटना साड़ा परवार ही तुट गये रहे साड़े अंदर निराश्शा साड़े अंदर इंडविजुलिज्जम के मैं सब कुछ कठा कर लाँ मैं ही मैं अग्गे हुमा है ना ओ पावनावा ने साड़े समाज नो तबाह कर देता है ते एक अल्ला पंजाब या हिंदुस्तान नहीं वर्ल्ड वाइड है ट्रेंड है लेकिन हिंदुस्तान बड़ी तेजी नाल हैपिनेस इंडेक्स पिछे आया है तड़ सब एक तुसी किसानी दी गल कीती है मेरे जहन चाहरे एक उच्छा प्रोजेक्ट भी तुसी चलाया ओ की है थोड़ा जो दे बारे दसो इस नेशनल लेवल दे उते नेशनल एगरी कल्चर साइंस फंड दाए प्रोजेक्ट सी जेड़ा 2016 दे विच पंजाब एगरी कल्चर यूनिवरस्टी विच शुरू है इस प्रोजेक्ट दे तैत असी खोज कीती किस तरीके नाल असी जेड़ा किसाना दे विच डिस्ट्रेस आ रहे है जेड़ा एक तना आ रहे है जेड़ी एक खला पैदा हो रहे है उक किमें असी कटा सकते हैं जब असी ये प्रोजेक्ट शुरू कीता ना इस बेसिकली एक बड़े सिंपल ये फार्मूले दे उते प्रोजेक्ट बेस्ट है गाजी उक की फार्मूला है गाजी कि जे कोई बंदा तो अड़ियां गल्लां सुन ले तो अड़ियां गल्लां कर लवे तो अड़ा जेड़ा दुख हलका हो जन्द है जे मैं बड़ा कबराट ही चाना जे मैं तो अड़ियां गल्लां कर लवा तो मेरा गल्लां करके ही मैं ठीक हो जाना मुश्किलां हैगियां ने किरसानी दियां लेकिनों मुश्किला इनिया जादा नहीं ने के ओ खुदकुशी ही हो दा हल समझिया जावे खुदकुशी किसे समझे दा हल नहीं सानू जूजना सिखना पहेगा असी ऐस प्रोजेक्ट देविज जो दो कम करना शुरू कीता तो बड़ी गिंती विच नौजवान सडिनल जुड़ गए लेकिन वो एकदम छड़ गए मैं बड़ा परिशान वही पहला पहला थे बच्चिया ने 500 बच्चिया ने 1000 बच्चिया ने 2000 बच्चिया ने फारम पारते कि असी कम करांगे तो सड़नली होना चो 20 बच्चिया ने रहागे पच्चिया ने रहागे एक ही होया मैं एक अनलाइस कीता देख्या कि जदो स्टूडेंट किसे दूसरे स्टूडेंट नूँ कहनदा है कि मैं सुइसाइड प्रिवेंशन वाले प्रोजेक्टते चलना पहली गालते प्रिवेंशन चाबद पिछे ही रहाजन दा सुइसाइड नजर आंदा भी सुइसाइड वाले प्रोजेक्टते चलना यह अपने आप इचिक डिप्रेसिंग है तो मैं अपने विर्से तो सेद लेंदे होई की कीता जी प्रोजेक्ट दा ना ही बजल देता प्रोजेक्ट दा ना रखता उच्छा क्या बात है तुसी बोलो एक वरी उच्छा फिर बोलो उच्छा उच्छा बोलके की आगया उच्छा आगया उच्छा आगया और चेरे दे उते एक मुसकान आई मैं कहना शुरू किता है चड़दी कला सोचांगे चड़दी कला हो जाएगी क्या बात है मुश्किला है ने बहुत किरसानी दिया मुश्किला ने अदरवाई सोसाइटी दिया मुश्किला ने लेकिन जे तुसी मुश्किलानों हुआ बना के दब जाओगे ते गए तो आनों मुश्किलान दे सामने डिटना पाएगा ते शब्दावली बदल दिती है असी उत्षा रख दिता ना और उस्तो बाद सानों इन्नी सफलता मिली सारे देश देविच तिन राजां वीचे प्रोजेक्ट चले है मैं नटशेल देविच दसना इस प्रोजेक्ट देविच पहली गालसी ये करनी शुरू कीती है नौजवान बच्चिया नाल ते ओ उना रही किसाना तक के मुश्किलां सानू मजबूत बनाओं दिया हम ओ के मैं बहुत वधिया स्वाल तुसी बड़ी हराणी दी काल है मैं टोक रहा है थो नू के तुसी कह रहे हो कि मुश्किलास अनू मजबूत बढ़ानी है मतलब मुश्किला होनिया चाहिए थिया थिया ने मैं गल कहना जी मेरे तेक मुश्किल आई स्पोस कर लो मैं एक कफ़ता परिशान रहा जे चे मेने बद हो ही मुश्किल दुबारा आगी और दसो मैं एक अफ़ता परशान रहाँ गा वद के कट कट रहाँ गे क्यों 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 तो अनू पता है कि नजटना के में ओदेना अच्छा दो साल बद हो ही समस्या फेर आगी होन दसो लेवल कटता जाना है कटता जाएगा बंदा हो ही मुश्किल हो ही पहली वारी सत दिन परशान रहा दूजी वारी दो दिन परशान रहा तीजी वारी परशान ही नहो या लड़न दा तरीका आ गया क्यों देना नजटना के में यानि मेरी कपैस्टी बद गई बलकुल सिमरन जोच जी बड़ी कमाल दी स्टेडी वर्ल्ड लेवल तेस विले चल रही याने एक स्टेडी होई रेंडमली उन्होंने संसार दे जड़े सफल मनुख ने न कठे कर ले उन्हादे सौ बंदे चुन ले उन्हादी लाइफ स्टेडी की ती बड़ी कमाल दी गाल उन्हा विचाई के जिनना ते वद मुश्किलां आईया ना वो जीवन चवाद दूपर पहुंचे क्या बात जिनना ते काट मुश्किलां आईया हो काट ते पहुंचे यह ता मतलब मुश्किलां ते सानू विकास कर दियाने सार्ण बना दियाने जिननी मुश्किल आएगी उन्हें तुसी स्ट्रॉंग बनाऊंगे ओना दे को लेना पैसा नहीं सी कि वो पड़ाई कर सकते आज जेड़े भी बच्चे सोई देने ना भी साड़े माता पिता कोल पैसे नहीं आगे असी गरीब हाँ असी अग्गे नहीं बद सकते मैं कहना नहीं रादर तुसी को भी मेरे ते मुश्किल आईया जे ओन अग्ग मैं ते सोईदा साड़ी साड़ी थौट ही बदल जन दी है को नानक साब बड़ी कमाल दी गाल बानी वे चांदी है नानक बोलन चक्खना अपा होली होली करियार समझ आ जानगी नानक बोलन चक्खना नानक जी कह रहे ने के ऐफो जा बोलना चक्ख मारन दे बराबर है की ब दुख ना आवे, सुख आवे, दुख चढ मंगीया सुख, ते गुरु साब अगे कें दिने, सुख दुख दोएदार कपडे, पहरे जाए मनुख, सुख ते दुख कपडे ने, मैं रोज यही शटता नहीं पांदा, तुसी यही कपडे ता नहीं पांदा, रोज में कपडे बदल दे हैं, कदे केडे रंग दे, कदे केडे रंग दे, ऐस तरह ही सा डे जीवन विच दुख ते सुख आउने ही आउने ने, जोदों सुख खाएना याद रखो, दुख खाएगा ही आएगा, तो जोदों दुख खाएना उदों भी याद रखो, ये निवता चेरनी रह सुख याई गई याई याई गई असी कहना शुरू कीता है मुश्किलाा आंदिया कोड़े थे ने जांदिया पैदल ने पराणा आखान है पर असी ना लैड करता भी होंसला रखो जांदिया जरूर जे कोई भी बन्दा किसे ते किन्यामी मुश्किला ने याद रखो जे तुसी होसला बनाई रखो गे न एह मुश्किला कटी जानगी या कटी जानगी या कटी जानगी तोड़ा होसला वदी जाएगा मुश्किला दे सामने जे तुसी कुटने टेक दिते मुश्किल वड़ी हो जाएगी मुश्किल दे सामने जो तुसी डट गए मुश्किल छोटी हो जाए तुसी एक हैं दी कोशिश कर रहे हो कि असी जदो गुरू कर जाने हैं गुरू तो जाके ए ना मंगिए कि मैंनो दुख न दे एक एक दुख न लड़न दा तरीका दे दे वेलकुल जी जो चीज मेरी किसे गलती नहीं कीती फिर भी मेरे ते मुश्किल आदी है ना एदा मतलब एक परमात्माने तुआ नू डवेल्प करन ली पे जी है एक तुआ ड़ा विकास कर रही जी असले जी एक प्रॉबलम नहीं यह अपरचुन्टी जी क्या बात है जदो असी ऐस नुकता निगा नाल हर प्रॉबलम नू देखांगे ना उप्रॉबलम उत्ती ही खत्म हो जाएगी जै एक इंग्लीश ना बड़ा प्यारा अखान है असी अपने टीम दे नाल बहुत शेयर कीता है पेंस एंड प्रॉबलम सार इनएविटेबल दुख भी ते मुश्किला मी आण गया ही आण गया बट तू बी मिजरेबल इस ऑप्शनल दुख विच दुखी होना है के नहीं होना है यह ऑप्शनल जी ऑप्शन करें ना ऑप्शनल सब्जेक्ट है भी आया लेना के या लेना जो दुख आए ना उदे चभी को मैं खुश रहना दुख दे आई गया देखो जे तुसी ऐस अवस्थाच ऐस नुक्ता निगानल मुश्किल दे सामने डट जाओगे न हो मुश्किल तो अनू दुखी नहीं कर से एदे चव एक सुवाल आ रहे है मेरे जैंच कई वर ऐसी इन्ने निराश हो जाने हैं जिंदगी चे सोच देंगे हैं के ए मेरे नाली क्यों हो रहा है यह आसी रभनू बहुत दोश दिने है और कई वरी तह इन्ने के पहुंझ जान्गे के गाला तक कड़ दिने है ऑसी जो असी ये समझ लबागे ना दुख छोटा हो जाएगा फरीदा मैं जाने या दुख मुझ को दुख सवाए जग उच्चे चड़के देखे आ कारकार एहाग एदिन आल तो अनू जड़ा अनू लगदा है ना वाई मी मेरे ती क्यों आया नहीं नहीं सारे आते आया ते तेरे तो भी वद कईया ते दुख आया जी बड़ा वदिया सिमर्जो जी तो ही स्वाल करता मैंनों याद आ गया मैं एक गल कहनी शुरू कीती है कि असी पंजाब गुरादी तरती है असी उत्छे बैठे हैं साड़े सामने साड़े गुरू सहवान ने दुख चेल के एड़ा जबरदस्त मौडल खड़ा कर देता है जिन्निया मुश्किला दसमे पाठशा गुर्गो बिन सिंग जी ते आया की साड़े ते आन गीया बलकल में नी दस्वाजी चार बच्चे चार सहवजादे चारे शहीद अनंदपुर साब अपना कार बनाया सी किला बनाया सी सब जड़ना पे गया कोई सेवक को कोल नहीं कोई खान पीन दा आहर नहीं माच्ची वाड़े ते जंगलां कल्ले ही गुरू साब मैंनू लगदा है जी मुश्किल ना साड़े तो किसे ते आही है ते ना कदे आही की गुरू साब ने इन्या मुश्किलां चेल के भी चिठी केड़ी लिखी है जी जफर नामा और अरंग जेव तू हार गया मैं जित गया पंजाब दी तर्ती दा कोई भी शक्स मैं ते कहना डिप्रेशन शबद साड़ा है ही नहीं सानु ये वरतने नहीं चाही दा ये ते कहते हो इनी सकदा सानु जदों अपनी मुश्किल वड़ी लगए ना गुरू साब दा जीवन याद कर लिए अपनी मुश्किल छोटी हो जाएग पर तो अनु लगदा के जिस तरह साड़ी नौजवान पीड़ी अगेवाद रिमेकसर कहना के हर बंदा उन्हाँ टार्गेट करके कह रहे है नश्याचने हरे एक उन्हाँ कह रहे है क्रिटिसाइज कर रहे है बार जा रहे है असी की पॉजेटिविटी दे पारे है असी ओहजा महौल दे पारे है उन्हाँ के उन्हाँ बाँ फढ़के कह या कि नहीं तुँ Entonces चंगा सोच घंगा अउन्हाँ महौल दे सकी है पहली गल असी एक प्रपे गंड़ा दे एक अजंडे दे विच असी शिकार हो गए हैं कि असी अपने नौजवाना नुन निंदना शुरू कर देता है। पंजाब एक डी कल्चे उनिवस्टी विच पाल अडिटोरियम है, पांच-छेसो दियो दी कपैस्टी है। कुछ साल पहला मैं बच्चियानो एक असाइन्मेंट दिती, कि मैं प्रैक्टिकल दी क्लास लेंदा सी। मैंनो एक असाइन्मेंट दिती विच तो अडी लाइफ दे जिड़े थी इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स को लिखो। सब तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट केड़ी चीज किन्नो तुसी वेल्यू कर दे हो। नंबर दो ते नंबर तेन। जै मैं तो अनू पुछा तो अडे मांच की आया हो आएगा भी बच्चियाने आज कल दे बच्चे की लिख दे ओंगे। सब्सक्राइब तो तो अडे मांच आदा भी वो पैसा लिख दे ओंगे। टॉप दी पोस्ट लिख दे ओंगे। नशा लिख दे ओंगे। करियर लिख दे ओंगे। सिमरंजो जी तौनों हैरानी होएगी। सेवन्टी परसंट तो वद बच्चियाने लिख भी साढ़ी फर्स्ट प्राइटी, साढ़ी फैमिली है, साढ़े माता पिता ने। मैं ज़दो यह सर्वे कहिया ना शेयर कीता ना, वो कहां नहीं डग सा वो कुडियां जादा होण गियां। मैं कहां नो डवट कुडियां जादा सी। पर जे तुसी 50-60 परसंट कुडियां था भी मन लो ना, जे तुसी एन्नु में एक वरी मन के चल लो। बहुत सारे मुंडियां ने भी यह लिखिया है। अच्छा पैसा थर्ड प्राइटी ते कहियां दे सीगा नहीं ते पैसा सी यह नहीं हो। लेकिन एक कैदेना भी साड़े नौजवान गए, किसे कम दे नहीं, निशेडी हो गए। कि युनिवर्स्टी दा सर्वेय है, मैं लगदा है ता दिखावना चाहिए पूरे पंजाब दे विच। तिमर्ण जोज़ जी, सड़े यूथ दे विच बड़ा पुटेंशल है, सड़ा यूथ बड़ा कुछ कर सकता है। मैं सोच दा है, जवे हाकी दे कोच ने, किरकट दे कोच ने, सब्सक्राइब पंजाब इच लाइफ कोचिस दी लोड़ा है। हरे एक बच्चे नूँ चाहिए किसे अंकल, आंटी, टीचर, किसे बजूर को बड़े नूँ अपना मेंटर बना लवे। उधे नाल शेयर करें। यह बहुत इंपोर्टेंट गाल जी। ते जड़े असी वड़े यहां, साड़ा एक फरोल होना चाहिए हरे एक बच्चे नूँ मॉटिवेट करिए, उत्षाथ करिए। इच इंडिविजूल इस यूनीक। असी यह करता है, असी असल चाहिए, वी आर किलिंग क्रेटिविटी। असी कहने है, सारे बच्चे इक को जोने चाहिए, मैथ ही सारे अगए हो, इंग्लिश ही सारे अगए हो, नहीं, अपना एक सुभा है, अपना टेलेंट है, उस टेलेंट नो उसी मॉटिवेट करिए, उनो उत्षाथ करिए, ते ओ बच्चे यकीनन बहुत कुछ वदिया कर सक जी मैं मैं मैथ चो फेल हो गया सी, मेरी टीचर केंदी सी, तू गोलगप पें अदी रेडी लाएंगा, पर मैं वदिया जगा ते हुन जिन्दीच सैटल बैठा, के मैथ जरूरी नहीं सीगा, कदे किसे टीचर नो, किसे बच्चे नो ऐफो जा कमेंट नहीं देना चाहिए, जा तो अड़ी हिम्मत है, चलो तुसी नो ऐस चैलेंज ले लिया, दूसरी गाल में एक नौजवान बच्चे नो जरूर कांगा, वना दे पेरेंट्स नो मी कांगा, कोई भी समस्या होए ना, जे तुसी चुप रहोगे, छुपाऊगे, उस समस्या वदेगी जे, पराने प बस कितना होगे तो तो अनू रा मिल जाएगा, उन पता नी की होया है, समय नालना, असी इंट्रोबर्ट हो गया है, असी किसे नो दसना नी चान देवी हाई, मेरे कार्चा मुश्किल है, अच्छा, जे में स्रीरक सेथ है न, उमें मानसिक सेथ जे, साड़े पंजाब, इच हाली भी ना हुने, नमानावा जोर है, जिम खुलनते, फिजिकल फिटनेस देवते, डब्ली ओ एच्छो एस विले जोर दे रही है, मेंटल हेल्थ देवते, और सच मुझ साड़ी मेंटल हेल्थ चिंता दा विशा है, होर गलना चिंता दा विशा है निया नहीं, जिनना में जिस दिन मेंटल हेल्थ ठीक हो गई न नशे भी गए निराशा भी गई चड़दी कला आ जाएगी तुसी रिजिलियंट बन जाओगे मैं सोचदा मेंटल हेल्थ ली सानू की करना चाहिए पहली गल एदा स्टिगमा दूर करना चाहिए स्टिगमा आए भी हाए किसे नूँ पता ना लगजे मैंनो 104 बखार हो या वे विसले अफते मैं तो अनू दस्टाइज कोई शरम नहीं मसूस करा रहाँगा मैंनो 104 बखार हो या पर जे मैंनो डिप्रेशन हो या वे साल पहला मैं कांगा आए तो अनू ना पता लगजे मेरे किसे नूँ कोई डिप्रेशन हो या वे ऐसी छुपावांगे ना ना पता ना लगजे में फिजिकल हेल्थ है उमें ही में मेंटल हेल्थ ते मेंटल हेल्थ तुसानू त्यान रखन वास्ते की करना चाहिएदा है कि जो अपनी समस्या शेयर करीगे मैं गल कहने शुर केती है टॉकिंग इस हीलिंग तॉकिंग इस थेराप्यूटिक मैं गल करांगा नो मैं अद्धा ठीक वैसी हो जांगा ते जै मैं छुपावांगा मिनू अपनी समस्या लगएगी भी हाए मेरे ते यह दोश आया मैं आ ते वादी नी सक्दा मैं अगगे कुछ कारी नी सक्ता पर प आता पिता बच्चियानू टाइम नहीं दे रहे जै। बच्चियान दे टेंशन दा कारण है बच्चे अपनी गल किसे नू दसी नहीं पांदे। मैं एक इंसीनेंट तनू सना देना जी। बड़ा इंपॉर्टेंट एक दस कु साल पुरानी गल नहीं जादा शायद होगी होगी। मैं थे जनलिजम पड़ान दा उनिवस्टी दे विच। साड़े बच्चे यी बड़े थोड़े उन्दे ने उन्ना था कि असी सीमत रहन दे सी इन्नी बड़ी उनिवस्टी चासी कॉलेज ऑफ बेसिक साइंसी दे जनलिजम डेपार्टमेंट इच उना बच्चियानू ही प मैं पुछे आवी केड़ी क्लास पढ़ दे हो केड़े पिंड तो थोड़ी जी गालवत तो बाद एक लड़की ने बाकी तिन्ना नो इशारा किता तो उठके चलियां गई उन्नी लड़की है मैंनू केंदी है सर मेरे कोल ना कल ले तो अड़े कोल आन दी हमत नी पहरी सी त मैं मुश्किल दे विच्छा सर मैंनू गाइड करो मैं के दसो बेटा केंदी सर मैंनू लगदा मैंनू डिप्रेशन हो गया है मैं पिछले एक साल दी अस उनिवस्ती जहां तो मैं पूरा दिन एक साल तो हसी नहीं मैं बड़ी टेंशन वीच रहनी है मैं के बेटा क्यों दस मैं तो अडिनल शेयर नहीं कर सकता ना उस बच्चे दा नाम नट्शेल है सीगा के मेरी मदर मेरी ते शक कर दी है ओ मैंनू कुट दी भी है ओ उची उची बोल दी है ते मैं बड़ा डिप्रेशन च रहन लग गई हैं I am the only child ते मैं शामनू जाके टुशन भी पड़ा निया अच्छा ते इस कॉलेज दे विच मेरे नंबर बड़े वदी है मोटिया मोटिया गल्ला अद्धा पॉना कंटा उन्हें अपने सीक्रेट सी मैं कावांगा उन्हें शेयर कीते ऐवी बड़ी बड़ी गल हुंदी कोई बच्चा तो अड़े ना मैं अधा टीचर भी नहीं उ तो अपने अपने ठीक रखना है ते अपना मदर दाव इलाज करना है जो तु में दस्या है है ना कैनी सर मैं की करा मैं कहा पहली गल तौ नो अठ आथ कंटे नो तो पञे उन्य युनिवस्टीच रहनी है ना कैनी हा सर मैं कहा नमबर तेरे वड़े वदीा ने तु आए अगदाय भी शक कर दी है मदर दूसरी गल तू अपने फादर या रिष्टेदारां चो कौन है जड़ा तेरी गल नू समझ सकता है उन्हों दसो के मेरी मदर अद्दा कर देने ते भई आपा किसे डॉक्टर को लो इना दा इलाज कर आई चलो होर भी गलां यां में नहीं सी ग करनओं आनू मेरी इकादत है से मुद्ध जोजी यूनिवर्स्टी ची कमें एक केंपस चांग था तो दूजी था जाना होए ना मैं कद एक गड़ी निंचके दा मैं वाक करके जाना एक ताउ वाक औज जंदी है एक कोई नो कोई मिल पे जंदा मैं एक दिन बचियां दे नाम पुल जन देने, गल्बद पुल जन दिये, बड़े चार्णल मेरे को लाई, मैंनू फिर भी यादना आवे लड़की कौन है, उन्हें विश कीता, इन्हें नू एकदम मैंनू स्ट्राइक कीता भी रहता, वो वली बेटी है, जडी, वोदों आई सी, ते मैं मैंनू स्ट्राइक कीता, मैं थोड़ा जड़ा जड़ा सड़ा, स्कूलिंग दा सिस्टम थे, क्योंकि मैं छोटे शेर तो उठके लोदे आने चाया, और मैं मेरे आखरी स्वाल है, तुसी इस तरहां गल कीती, मेरे जैंचना हून थोड़ा जड़ा सड़ा, स्कूलिंग दा सिस्टम थे, क्योंकि मैं छोटे शेर तो उठके लोदे आने चाया, और मैं थे वद्दा कल्चर देख्या ता मैं बड़ा हरान सी, के कॉन्वेट च पॉना है, बच्चे नू माँ पे उदी इनिक जद्दो जयद इस शेर च में, हर जगा ही होगी है, और सिरफ लोदे आने इस कल्चर नू और एक दूज़ा इसी के अपनी माँ बोली नू भी पुल दे जा रहे है, के हिंदी नाल कोई नफरत नहीं है, सानू, आसी सतकार कर दे है, पर पंजाबी बोलनी भी छट गए है, एक किदर नू लीड कर रही है, और एक कल्चर बन क्यों रहा है, जी, समिर पहली गलते मैं एक बेंती करांगा, पंजाब दे नौजवान बच्चे बहुत वदिया ने, ते जे नंबर कटने ने ते मापयो दे नंबर कटने जी, असी पेरेंट्स ठीक नहीं है, असी पेरेंटिंग ठीक नहीं कर रहे, आज दे पेरेंट्स फाइनांसर बन गे ने, पे सड़े सार यहां दी इच्छा हों दी मेरी इज़त होवे, मैंनो लोकी वावा कहन, शावाश कहन, मैंनो अवाड मिलन, है ना, फर गुर्वानी इच पाद्शाह फिरमान कर देने, दुनिया किया वडियाईया, कवने आमें काउं, सिम्रन जोज जी आज दे आने विचिया प किया है, मैं सोज़दा मेरी सससे अभी ज़ादा लोग मैनू जानन, नहीं, नहीं, मेरी सससे है कि मेरे अंदर किमे थे थाट्स पैदा हों देने, दा कौलिटी ऑफ माई थाट्स इस कौलिटी ऑफ माई लाइफ, बिलकुल, जे मैनू सान लगियाँ, चड़ दी कला दे ख्य चाहिए दा और जिनने लोग टॉप पोस्टां ते भी पहुंचे ने जड़े रिटायर होगे तुसी मिल के देखो ओ एही गल्ना कर देने भी असी ना वसे दुनिया की कहेगी लोग की कहनगे एदे जिन्दगी बिता देती है सो ऐस दौड़ दे विच्चो मैं कहाँगा पेरेंट्स नो के ओ आप भी निकलन ते अपने बच्चेयानों भी बचानों दूसरी गाल जड़ी तुसी कीती है मां बोली दी वर्ल्ड लेवल ते सर्वेज जे के जेड़े बच्चे अपनी मां बोली विच्च चंगे हुंदे ने उप पढ़ाई विच्वी ते लाइफ विच्वी उगगे निकलते जे बिल्कुल ए माता पिता अपने बच्चेयानाल बड़ा वड़ा निया कर रहे ने के अपनी मां बोली उस बच्चेयनों नहीं दे रहे ए बहुत वड़ा दोश माता पितादा है बच्चेयनों जेड़े मरजी स्कूल च पढ़ाओ कारविच पंजाबी च गल कर रहे उन नीमा समझन लगए है बहुत सारे लोग का नान मेरी गल लंदी है क्यों तुसी अंग्रेजी सिखाओ तुसी हिंदी भी सिखाओ सारा को सिखाओ करता पंजाबी बोलो ओ कैंदे नहीं जी फिर पंजाबी बोलन लग जान दे किसे दे सामने जाओ ता है पंजाबी बोल दे मैं फोजे पेरेंट्स नू कहना होना के मैंनो एक गल पता लगगी कि तुसी अपने बच्चेनु प्यार नहीं कर दे उन्ह laufen बड़ा क्रण लगदा, क्यों नहीं प्यार कर दे मैं कहा जी तुसी अपने बच्चेनु कपड़े भी वदिया дे रहे हो स्कूल भी वदिया दे रहे हो पर अपना विर्सा नहीं कर दे साड़ा बड़ा महान विर्षा जे we have to go to our roots जेडे roots नाल जुड़े रहनगे वो बहुत प्रफुल्लत होनगे तो जेडे roots तो टुड़े जानगे ना थोड़ी दे चंगे लगणगे बाच्चों पश्तानगे मैं एक वार्निंग देनना है फो जे parents नू के कल नू तो अड़े बच्चे जदो स्याने हो गए ना जदो ना नू समझ आई उत अड़े ना नराज होनगे जे के साड़े parents ने सा नू अपने विर्षे नालो तोड़े आया बिल्कुल उस तो बच्चो और कमाल दी कल जे तुसी नू अब बच्चे नू मा बोली दे रहे हो ना ते बच्चे दा कितों भी कुछ नहीं काट रहे हाजे ये parents नू खद्शा भी पता नी पंजाबी बूलनगे ते पिछे रहे जानगे लाट साब तुसी ये भी culture है के छोटा बच्चा होनदा है मा आप शॉपिंग बैग फड़या हुनदा है एक पिछे कमाली ने बच्चा चुक्क होनदा है पिछे दुजी कमाली ने बच्चे दे बैग ते उसमान चुक्क होनदा है तीक है individual हर एक दा राइट है जो मर्जी करन पर मैंने लगदा है के जेडी modernization दी गल वेस्ट दी हुनदी है अंग्रेज भी आप दे बच्चे नू नाड़ लाके रख़दे हो पासे नहीं कर दी मैं तो आनू तिन तरह दिया मामा दस्ता जी जपान दी माँ, इस्राइल दी माँ ते इंडिया दी माँ एक एमेदिया ने जपान दी माँ ने अपने बच्चे नू कुछ सिखाना है ना तो उदे राच चो obstacles रोकां दूर कर दिन दी वी चल चलना सिख या जो भी कम करना है ना उकन दी भी मैं obstacles दूर कर दिन ताकि मेरा बच्चा आराम नालो कम कर सके इसराइल दी माँ अपने बच्चे दे रस्तेज जान के रोकां पान दी वी लंग के दिखा उनू वकप कर दी वी शावाश चल चल निकल इंडिया दी माँ बच्चे ने चुकी लें दी कहां दी मैं कर देनी है तेरा homework मैं कर देनी है तेरा सारा कुछ मैं कर देनी है वो अपने बच्चे नो मुश्किलां जी पैन ही नी दे रही है मैं दुबारा एक गलकां का तोसी कहा सी के मुश्किलां जरूरी ने देखो एक तितली दा बच्चा है अंडे विच्चों बार निकल रहे है बड़ी जोर दी फड़ फड़ा रहा सी तो अडे मेरे वरगे ने किसे ने देखे आ उने चिम्टी लेके न अंडे दा मूँ खुला करता वे बच्चा राम नाल बार निकलाई कहन देने वो बच्चा सारी उमर उड़ी नी सके या ए नेचर दा रूल है कि जिनना उन जनम वेले तड़ फड़ाएगा ना उन्ने उदे लंग्स ते उदे शिस्टम डिवेल्पोनगे असी कने ना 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 यारे नू पीड नी पहन देने नू मुश्किल नी पहन देने देखो बच्चे नू सिखाओ पिछे अपना हाथ रखो सपोर्ट अपनी रखो भी डिगगर नी देना लेकिन उस बच्चे दा उनू मुश्किला विच्चो निकलन दे दा बेस्ट वे इस थ्रू विच्चो लंगड़ा ही बेस्ट वे है अवाइड करना बेस्ट वे नहीं है और मैं सोईदा के पंजाब दे माता पिता पेरेंट्स उना दी पेरेंटिंग दी लोड़ है ताहीं साड़ा पंजाब बच सकेगा इस निराशा दे महाल दे विच्चों सानू एक आस एक होप रखके दुबारा मेनत करनी चाही दी है और पंजाबियां विच एक कुछ है वही है रेजिलियंट ते मैंनो पूरी आस है सिमरिन जोज जी तो अड़े वर गे चैनल्स ते होर ऐसे एस विले पंजाब विच कम होरे ने उत्षाद ही एक मुम्मेंट चल रही है यह साड़ा पंजाब वापस मुड़ेगा वह चड़ दी कला वह खेड़ा वह अनंद पंजाब विच आएगा यह आएगा बहुत तानवाद सानू समा दिता दुसी डॉक्टर साब देनाल अज इंटर्वियू नी होई है मैं यह गलां बता हुई है जो इतिहास दे विच लिखियां जानी है कैसी पॉजिटिव शिक्षियत है जो उस वेले वी उच्छादी गल कर रही सी जो बाकी सारे टैंदी कला दे विच निराश होके पंजाब दे यूथ तो लेके पंजाब दे किसान दी खुदकुशियां ते उन अनु कोसन तो इलावा होर कुश नहीं कर रहे सी जो जे चंगी लगे ता हो रगे भी सुनाओ जे ना चंगी लगे ता ये भी जरूर लख पे जे हो के तो अनु केडियां गला इस दे विच साधियां चंगीयां नहीं लगियां अज दी पेशकर चेन नहीं कैमरा परसन जग्रूप सेंग देनाल सिम्रन जोट सेंग डेली पोस्ट